यिर्मयाह 38। यिर्मयाह एक अंधे कुएं में। फिर जो वचन यिर्मयाह सब लोगों से कहता था उनको मतान के पुत्र सपन्याह, पशहूर के पुत्र गदल्याह, सेले के पुत्र युकल और मिकलयाह के पुत्र पशहूर ने सुना। यहोवा यूं कहता है कि जो कोई इस नगर में रहेगा वह तलवार, महंगी और मरी से मरेगा, परंतु जो कोई कसदियों के पास निकल भागे वह अपना प्राण बचाकर जीवित रहेगा। यहोवा यूं कहता है, यह नगर बेबीलोन के राजा की सेना के वश में कर दिया जाएगा और वह उसको ले लेगा। इसलिए उन हाकिमों ने राजा से कहा, उस पुरुष को मरवा डाल, क्योंकि वह जो इस नगर में बचे हुए योद्धाओं और अन्य सब लोगों से ऐसे ऐसे वचन कहता है जिससे उनके हाथ पांव ढीले पड़ जाते हैं, क्योंकि वह पुरुष इस प्रजा के लोगों की भलाई नहीं वरन बुराई ही चाहता है। सिदकिय्याह राजा ने कहा, सुनो, वह तो तुम्हारे वश में है, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि राजा तुम्हारे विरुद्ध कुछ कर सके। तब उन्होंने यिर्मयाह को लेकर राजपुत्र मलकिय्याह के उस गड़े में जो पहरे के आंगन में था, रस्सियों से उतार डाल दिया। उस गड्ढे में पानी नहीं, केवल दलदल था, और यिर्मयाह कीचड़ में धंस गया। उस समय राजा बिन्यामीन के फाटक के पास बैठा था। इसलिए जब एबेदमेलेक कुशी ने जो राजभवन में खोजा था सुना कि उन्होंने यिर्मयाह को गड्ढे में डाल दिया है, तब एबेमेलेक राजभवन से निकलकर राजा से कहने लगा, हे मेरे स्वामी, हे राजा, उन लोगों ने यिर्मयाह भविष्यवक्ता से जो कुछ किया वह बुरा किया है, क्योंकि उन्होंने उसको गड्ढे में डाल दिया है। वहां वह भूख से मर जाएगा, क्योंकि नगर में कुछ रोटी नहीं रही। तब राजा ने एबेमेलेक कुशी को यह आज्ञा दी, यहाँ से तीस पुरुष साथ लेकर यिर्मयाह भविष्यवक्ताओं को मरने से पहले गड्ढे में से निकाल। अतः एबेमेलेक उतने पुरुषों को साथ लेकर राजभवन के भंडार के तलघर में गया और वहां से फटे पुराने कपड़े और चिथड़े लेकर यिर्मयाह के पास उस गड्ढे में रस्सियों से उतार दिए। तब एबेमेलेक कुशी ने यिर्मयाह से कहा, ये पुराने कपड़े और चिथड़े अपनी कांखों में रस्सियों के नीचे रख ले। यिर्मयाह ने वैसा ही किया। तब उन्होंने यिर्मयाह को रस्सियों से खींचकर गड्ढे में से निकाला और यिर्मयाह पहरे के आंगन में रहने लगा। सिदकिय्याह का यिर्मयाह से सलाह मांगना। सिदकिय्याह राजा ने यिर्मयाह भविष्यवक्ताओं को यहोवा के भवन के तीसरे द्वार में अपने पास बुलवा भेजा। राजा ने यिर्मयाह से कहा, मैं तुझसे एक बात पूछता हूँ, मुझसे कुछ न छिपा। यिर्मयाह ने सिदकिय्याह से कहा, यदि मैं तुझे बताऊं तो क्या तू मुझे मरवा न डालेगा?
चाहे मैं तुझे सम्मति भी दूं तो भी तू मेरी न मानेगा। तब सिदकिय्याह राजा ने अकेले में यिर्मयाह से शपथ खाई, यहोवा जिसने हमारा यह जीव रचा है उसके जीवन की सौगंध, न मैं तुझे मरवा डालूंगा और न उन मनुष्य के वश में कर दूंगा जो तेरे प्राण के खोजी है। तब यिर्मयाह ने सिदकिय्याह से कहा, सेनाओं का परमेश्वर यहोवा जो इज़राइल का परमेश्वर है वह यह कहता है, यदि तू बेबीलोन के राजा के हाकिमों के पास सचमुच निकल जाए तब तो तेरा प्राण बचेगा और यह नगर फूका न जाएगा और तू अपने घराने समेत जीवित रहेगा। परंतु यदि तू बेबीलोन के राजा के हाकिमों के पास न निकल जाए तो यह नगर कसदियों के वश में कर दिया जाएगा और वे इसे फूंक देंगे और तू उनके हाथ से बच न सकेगा। सिदकिय्याह ने यिर्मयाह से कहा, जो यहूदी लोग कसदियों के पास भाग गए हैं मैं उनसे डरता हूँ, ऐसा न हो कि मैं उनके वश में कर दिया जाऊं और वे मुझसे ठट्ठा करें। यिर्मयाह ने कहा, तो उनके वश में न कर दिया जाएगा। जो कुछ मैं तुझसे कहता हूँ उसे यहोवा की बात समझकर मान ले, तब तेरा भला होगा और तेरा प्राण बचेगा। पर यदि तू निकल जाना स्वीकार न करे तो जो बात यहोवा ने मुझे दर्शन के द्वारा बताई है वह यह है, देख, यहूदा के राजा के रनवास में जितनी स्त्रियां रह गई है वे बेबीलोन के राजा के हाकिमों के पास निकल कर पहुंचाई जाएगी और वे तुझसे कहेंगी, तेरे मित्रों ने तुझे बहकाया और उनकी इच्छा पूरी हो गई, और जब तेरे पांव कीच में धंस गए तो वे फिर गए। तेरी सब स्त्रियां और बाल बच्चे कसदियों के पास निकल कर पहुंचाए जाएंगे और तू भी कसदियों के हाथ से न बचेगा, वरन तू पकड़कर बेबीलोन के राजा के वश में कर दिया जाएगा और इस नगर के फूके जाने का कारण तू ही होगा। तब सिदकिय्याह ने यिर्मयाह से कहा, इन बातों को कोई न जानने पाए, नहीं तो तू मारा जाएगा। यदि हाकिम लोग यह सुनकर कि मैंने तुझसे बातचीत की है तेरे पास आकर कहने लगे, हमें बता कि तूने राजा से क्या कहा, हम में से कोई बात न छिपा और हम तुझे न मरवा डालेंगे। और यह भी बता कि राजा ने तुझसे क्या कहा, तो तू उनसे कहना, मैंने राजा से गिड़गिड़ाकर विनती की थी कि मुझे योनातान के घर में फिर वापस न भेज, नहीं तो वहां मर जाऊंगा। तब सब हाकिमों ने यिर्मयाह के पास आकर पूछा, और जैसे राजा ने उनको आज्ञा दी थी ठीक वैसा ही उनको उत्तर दिया। इसलिए वे उससे और कुछ न बोले और न वह भेद खुला। इस प्रकार जिस दिन यरूशलेम ले लिया गया उस दिन तक वह पहरे के आंगन में ही रहा। Thank you.